अस्सलामुअलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
Eid Mubarak.
पीछे जाओ, थोड़ी सी पीछे जाओ। हाँ ऐसे। मरवा आप भी खड़ी हो उस के साथ। अस्सलाम वालेकुम, Eid Mubarak, चाँद रात भी मुबारक और ईद भी मुबारक। कैसे हैं सब लोग? खैर खैरियत से होंगे। बहुत बहुत Eid Mubarak सबको और किचन मुबारक, किचन के काम मुबारक। क्योंकि ईद जो होती है ना लेडीज़ के लिए एक तो वो सरप्राइज़ आती है, आ गई देखो अब चलो किचन में घुस जाओ। लेकिन खैर ये होता है सुबह सुबह सालन बना के हम फ्री होते हैं, उसके बाद फिर हम सारा दिन सोते हैं। बच्चे यहाँ पे सो रहे थे और इनके बाबा चले गए थे नमाज़ पढ़ने और मैंने सोचा कि अब नहा लिया जाए, उसके बाद बच्चों को तैयार कर लिया जाए। सफाइयाँ हमने रात में ही कर ली थी। ये बहुत बड़ी टेंशन एक हमारी रिलीज़ हो चुकी थी कि हमें सफाइयाँ नहीं करनी, वरना सुबह सुबह उठ के जो टेंशन होती है ना सफाइयाँ। अच्छा ये इनके ईद ड्रेसेस जो मैंने रात में प्रेस किए, मैंने निकाले भी रात में, इनको मैंने दिखाए नहीं थे। मैंने अपना भी फ़िलहाल पुराना सूट पिछले साल वाला ही निकाला है पहनने के लिए, तो मैंने सोचा वो पहन लेती हूँ। ये हरम का ट्राउज़र जब मैंने रात पहना के चेक किया तो बड़ा निकला, इसको मैंने तरपाई दो चार टांके लगा लिए और हरम और उस उठने का नाम नहीं ले रही थी। फिर मैंने सोचा इनको प्या ही रहने दो तो <laughs> ख़ुद ही तैयार हो जाओ पहले। तो इन्होंने ना फिर जब मैं ख़ुद नहा लूँगी आराम से बात वगैरह ले लूँगी इनको, फिर मैं आराम से तैयार करूँगी। बस फिर यहाँ जो है ना मैंने बात लेने के बाद हरम को उठाया और वो शुक्र है कि उठ गई। उस बार रात में काफ़ी लेट सोई थी, इस वजह से वो उठने में तंग कर रही थी। बस तो यहाँ पहन ली है हरम ने अपनी हील, जो बड़े शौक़ से इन्होंने ली है कि हमने हील्स लेनी है, फिर हमने इनको हील्स लेके दी। कपड़ों के साथ प्यारे प्यारे बच्चे लगते हैं हील्स पहन के वैसे ही।
अस्सलामुअलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम, Eid Mubarak.
Eid Mubarak. कैसी
अच्छा नहीं है? अच्छा तो है।
हमसे नहीं मिली। अब हम बड़े हो गए हैं, अब हम आप लोग अम्मी से छोटे लगे, अब हम आप लोगों को ईदी देंगे।
अम्मी से तो छोटे हैं ना।
हरम इधर आना, पिक्चर लूँ।
अभी नहीं, और बड़े हो जाए, नाश्ता वाश्ता कर लें फिर।
अब हम चाय बनाते हैं, चाय।
हमारा फिर।
बस तो बच्चों को कर दिया है रेडी और सोचा कि थोड़े से अपनी वीडियो बना लेते हैं और फिर चाय पिए हमने। बच्चे तैयार होके ईदी इकट्ठी करने चले गए, अपने ददियाल से नीचे चले गए अम्मी के पास, चाचू चाची के पास। तो हरम ने तो कोई बीस चक्कर लगा लिए थे सुबह के, क्योंकि सबसे पहले उठ गई थी। अभी सब नीचे सोए हुए थे और ये आके हमें कह रही थी मुझे ईदी नहीं दी अभी किसी ने, मुझे अभी ईदी नहीं दी। हमने कहा उनको उठने तो दो, पहले आंखें तो खोलने तो दे देंगे ईदी। हमसे इसने इकट्ठी कर ली थी ईदी। और ये बाबा का वॉलेट लेके बैठी हुई है, चेक करिए कितने इसमें पैसे पड़े हुए हैं।
अच्छा यहाँ मैंने सोचा कि हम अपनी मेहंदी का थोड़ा सा क्लिप ले लेते हैं। ये खूबसूरत सी मेहंदी। अच्छा मेहंदी के कलर कितने प्यारे हैं। जब हम लगाते हैं ना रेड रेड सा कलर बड़ा प्यारा आता है, लेकिन जब हम पानी इसे वॉश कर रहे होते हैं ना हैंड्स बार बार उसी तरह से छूट रही होती है वो। रेड रेड से ना हल्का हल्का कलर निकलता रहता है। तो ये हमारी मेहंदी थी। इधर हरम अपने पैसे काउंट डाउन कर रही है, ईदी काउंट डाउन स्टार्ट, क्योंकि बच्चों का यही काम है।
कितनी ईद हो गई हरम आपकी?
इस साल तो इनको कुछ ज़्यादा एक्साइटमेंट थी, शायद ये बड़ी हो गई हैं, इनको ईदी लेने का पता चल गया कि ईदी लेनी है और फिर उनको हमने कहीं स्पेंड करना है या अपने टॉयज़ लेने हैं या कुछ लेना है अपने लिए। ये बस अभी जस्ट मैंने और अदनान ने इनको पैसे दिए थे। मैंने ना खुले करवा के रखे अपने पास हंड्रेड हंड्रेड। मैंने कहा इनको ज़्यादा लगेंगे, हमें ज़्यादा मिले, अगर मैं इनको फाइव हंड्रेड भी दूँगी इनको लगेगा हमारे पास बहुत सारे नोट हैं, तो खुले पैसे भी होने चाहिए। हमने सब बच्चों को ना हंड्रेड हंड्रेड वाले के ही नोट दिए, एक थाउजेंड, एक एक थाउजेंड का नोट दे दिया। बाकी जो थे ना हमने वो हंड्रेड हंड्रेड, ताकि उनको ज़्यादा लगे। चलें जी, यहाँ पे उसवा की तैयारियाँ भी जोशो खरोश पर हैं। और ये उठा लिया उसने अपना दुपट्टा, और दुपट्टे तो लड़कियों के पास ईद पे ना हो तो वो उनकी ईद नहीं लगती। हाँ, उस वक्त अभी माशाल्लाह से बहुत प्यारा सूट लगा मुझे, बहुत प्यारा सूट है। इसे पसंद नहीं आया अलग बात है, इसे चमकते धमकते रंग पसंद है, लेकिन बहुत प्यारा सूट था। हरम का सूट भी बहुत प्यारा है। ईद पे बच्चों के ना यही कपड़े अच्छे लगते हैं। लड़कियों के ख़ास तौर पे जो शॉपिंग होती है ना, करने में मज़ा आता है, और इनके कपड़े पहनाने में, इनको तैयार करने में बड़ा मज़ा आता है, क्योंकि इनकी हील्स होनी है, चमक धमक वाले कपड़े <laughs> होने हैं इनके, तो बहुत अच्छा लगता है। लड़कों की तो बस सीधी सीधे से कुर्ता पजामा और बस ये ले लें, और वरना लड़कियों के इतने नखरे और इतने ख़र्चे हैं ना। चलें जी, ये प्यारी सी हील पहन ली है। हरम कह रही थी कि मम्मा देखें, लड़कों को तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, लड़कों को तो कोई टेंशन ही नहीं है, वो तो बस पैंट शर्ट पहन लेते हैं या वो शलवार कमीज़ पहन लेते हैं, उनको तो कोई टेंशन है ही नहीं, वो शूज़ पहन लेते हैं। और हमें देखें कितनी प्रॉब्लम्स हैं, हमने मेहंदी भी लगानी है, चूड़ियाँ भी लगानी है, चूड़ियाँ भी पहननी है, कभी कभी ज्वेलरी भी लेनी पड़ जाती है, कपड़े भी देख के लेने हैं कि दुपट्टे वाला सूट हो उसके साथ सैंडल लेने हैं। मैंने कहा वाकई कितनी प्रॉब्लम्स हैं ना लड़कियों की <laughs> कि सॉल्व ही नहीं होती। तो बड़ी वो परेशान होकर मुझे कह रही थी रात में। चलें जी, ये उसवा का लुक है। कह रही एक मिनट रुके, मैं ज़रा मम्मा दुपट्टा सेट करती हूँ। इसका दुपट्टा बड़ा मुझे प्यारा लगा है, संभालने में थोड़ा मुश्किल है, लेकिन इसकी एक अलग से ग्रेस है। मैंने फिर इसको ना पिन अप कर दिया था। अच्छा, इस बार मैंने बच्चों के पर्स नहीं लिए, मुझे बिल्कुल भी याद नहीं रहा इनके पर्स लेने का, तो बस फिर जो इनके पास पड़े हुए थे ना वही लेके ये घूम रही थी। और मैं भी हो सकता है ये लोग अपनी ईदी से कोई पर्स ही ले लें। <laughs> और जब फिर मैंने अपना दूसरा सूट निकाला, मुझे लगा कि जो मैंने पहना हुआ है कुछ ज़्यादा ही पुराना पहन लिया, इनको क्या कब्र में लेके जाना है, तो फिर मैंने अपना ना ये सूट निकाला। ये भी कोई बिल्कुल न्यू नहीं है, इस ईद वाला जो है ना मुझे लगता है मैं अगली ईद पे पहनूंगी। अब घर में क्या पहनना है, कहीं जाऊंगी तो पहनूंगी ना। चलें जी, मैंने भी अपने कपड़े चेंज कर लिए।
और यहाँ पे थोड़ा सा मेकअप चेकअप कर लिया, जो कि लिपस्टिक और थोपा थोपी तो नहीं की क्योंकि मैंने कौन सा कोई शादी में जाना था या कहीं जाना था। तो जस्ट हमने लिपस्टिक ही लगा ली और फिर हम खाने पे नीचे चले गए। ईद पे यही होता है, मिलजुल के खाना खा लें और आपकी ईद हो जाती है। बच्चे जो हैं वो पैसे लेके खुश हो जाते हैं, वो इसी में खुश होते हैं कि हम हमें पैसे मिल जाएं और फिर हम जाएंगे दुकान पे, चीज़ियाँ लेंगे बहुत सारी गंदी गंदी सी। और फिर वाकई ये लोग गंदी गंदी सी इतनी सारी चीज़ें लेके आए ना, जो बीमारी का घर होती हैं, जो उनको बीमार करती हैं अच्छी तरह से, उस तरह की ये फिर चीज़ें लेके आते हैं। बस तो यहाँ हम हो चुके हैं रेडी। बच्चों को तैयार करने के बाद ही बंदा सुकून से तैयार होना तो वही सही रहता है, वरना पहले आप हो जाओ बाद में। अच्छा, मैंने इसके साथ दो दुपट्टे लिए थे, एक तो मैंने ये लिया था इसके साथ लॉन का दुपट्टा, देखिए कौन सा अच्छा लग रहा है, सी ग्रीन, इसमें ना बॉर्डर पे एम्ब्रॉयडरी है। दूसरा मैंने इसी के साथ का पीच कलर में ही मैच करके शिफॉन का दुपट्टा लिया था। बाद में मुझे लगा था कि ये थोड़ा सा लेने में प्रॉब्लम हो रही है, तो बस फिर मैंने ना दोनों इसके साथ ही रख लिए। शिफॉन का मेरे पास था, वो यूज़ में आ जाते हैं शिफॉन के तो हर कलर में। तो जब आप घर में हो तो फिर शिफॉन का ले लें, बाहर आना जाना हो आप दोनों दुपट्टे भी लेके सेट कर सकते हैं। तो बस इस तरह से सिंपल सा ये मेरा कुर्ता था। और हमने इसके बाद दूसरी बार चाय पी ली, एक बार नाश्ते में पी और दूसरी बार फिर से पी। <laughs> ईद पे यही होता है, थोड़ी सी मिठाई खा लें या मीठा खा लें, उसके बाद आप चाय पी लें दो बार, और उसके बाद दोपहर का खाना जल्दी खा लिया जाता है। तो हमने भी बस जल्दी खाना खा लिया था, ग्यारह बजे तक हमने खाना खा लिया। अम्मी वालों ने तो इससे भी जल्दी खा लिया था, उन्होंने तो दस बजे, साढ़े नौ दस बजे खाना खा लिया था, क्योंकि सालन सुबह सुबह बन जाता है। अच्छा जी, इसी के साथ फिर से Eid Mubarak बहुत बहुत। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।